Okay so hello everyone and welcome back to my new video. तो ये होगा हमारा नाइन नंबर का वीडियो। इससे पहले हमने आठ वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं। उन आठ वीडियो में पहले तो हमारा शायद सात नंबर तक वीडियो जो था वो बेसिकली कॉन्सेप्ट के ऊपर था, मतलब पढ़ रहे थे हम उसमें कि Method of resolution और composition of forces क्या होते हैं, जिससे हमारा कॉन्सेप्ट तो ऑलरेडी क्लियर हो चुका है। तो अभी हम प्रॉब्लम कर रहे हैं तीन वीडियो से, मतलब आठ नौ सॉरी सात आठ नौ वीडियो में हम प्रॉब्लम्स कर रहे हैं। तो अगर आपने मेरा वो पिछले प्रॉब्लम वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं और कुछ सीख सकते हैं उससे कि प्रॉब्लम्स कैसे करते हैं। तो ये जो प्रॉब्लम्स हम कर रहे हैं वो ज़्यादा टफ भी नहीं है और ज़्यादा सिंपल भी नहीं है, बीच बीच में बीच बीच में आता है जो प्रॉब्लम्स कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले अगर आप ये Playlist को विजिट करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक दे दूंगा, मतलब Playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, आप वहां से उसे विजिट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और एक बात, ये जो प्रॉब्लम का एंड में मैं इसका हैंड रिटन, मतलब जो मैंने किया है नोट नोटबुक में जो कंप्लीट किया है उसका फ़ोटो भी दे दूंगा, तो एंड में आप उसे भी देख सकते हैं, विजिट कर सकते हैं कि थोड़ा क्लियर हो जाएगा। अभी मैं लिख के बताऊंगा पर वहाँ एंड में मैं आपको फ़ोटो दे दूंगा सॉल्यूशन का। सो चलिए फर्स्ट प्रॉब्लम क्या है ना, टू फोर्सेस दिया है, एक F1 है और एक F2 है, that both are acting at a point, एक सिंगल पॉइंट में दो फोर्स एक्ट कर रहे हैं। The angle between the two forces is 50 degree. Uh, it is found that the resultant R is 500 Newton and makes angle 20 degree with the force F1. Determine the force F1 F2. तो ये क्या है कि मतलब दिया है कि F1 F2 नाम का दो फोर्स एक ही पॉइंट में काम कर रहे हैं और उन दोनों का रिजल्टेंट एक है, उसका वैल्यू दे दिया है कि 500 न्यूटन है। और ये बताया है कि मतलब एंगल जो है, एक थीटा एंगल दिया है और एक अल्फा एंगल दिया है। हम मतलब पिछले वीडियो में पहले ही बता चुका हूँ कि थीटा कौन सा है, अल्फा बीटा कौन सा है, सब बता चुका हूँ, आप वो भी विजिट कर सकते हैं। तो चलिए फर्स्ट क्या है ना, ड्रॉ करते हैं फिगर। तो मान लीजिए ये हो गया हमारा एक पॉइंट हो गया यहाँ पे। इस पॉइंट में क्या है ना, दो फोर्सेस काम कर रहे हैं, एक फोर्सेस यहाँ काम कर रहा है और एक फोर्स ऊपर की तरफ काम कर रहा है मान लीजिए। तो ये फोर्स जो काम कर रहा है इसे मान लीजिए F2 और इसे मान लीजिए F1। तो इन दोनों के बीच में ये एक रिजल्टेंट काम कर रहा है जिसको हम लेते हैं R। तो एंगल क्या है, तो एक है ये बड़ा वाला एंगल जिसको हम बोलते हैं क्या ना थीटा। तो लिख लेते हैं क्या क्या है। तो थीटा क्या दिया है ना, थीटा इज इक्वल टू दिया है 50 डिग्री।
तो मैंने पहले ही बोल चुका हूँ थीटा जो दिया है तो एफ वन के साथ मतलब रिजल्टेंट का एंगल एफ वन के साथ जितना होगा उसको हम अल्फा बोलेंगे। तो अल्फा कितना दिया है ना, अल्फा इज इक्वल टू दिया है ट्वेंटी डिग्री। तो अभी बीटा कितना मिलेगा, मतलब फिफ्टी से ट्वेंटी गया तो कितना बचा थर्टी। तो ये हो गया हमारा एंगल। एंगल में हमको सब कुछ मिल गया, अल्फा बीटा थीटा तीनों एंगल मिल चुके हैं। तो बहुत ही ईजी हो जाएगा अब करने में। तो अब F one F two find करना होगा, उससे पहले आर रिजल्टेंट दे चुका है, तो आर कितना दिया है उसे भी लिख लेते हैं। आर दिया है, गिवन है ये ना five hundred newton, five hundred newton हो गया आर का वैल्यू। तो अभी हमको एफ वन एफ टू निकालना पड़ेगा, पर कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे तो सोचना तो पड़ेगा। तो उससे पहले हमें प्रॉब्लम्स मतलब फॉर्मूला सब कुछ याद करना पड़ेगा। एक था हमारा कोसाइन लॉ मेथड और दूसरा था मेथड ऑफ resolution. याद करिए कि कोसाइन लॉ मेथड में क्या होता था, R is equal to root over of F one square plus F two square plus two F one F two cos theta, और जो प्लस माइनस वो डिपेंड करता था फोर्स किस तरफ जा रहा है। तो यहाँ पे तो प्लस ही होगा। तो अभी बताया ना, R is equal to root over of F one square F two square plus F F one two F one into F two cos theta जो होता था। तो रूट ओवर अगर निकल जाएगा तो इस साइड आके स्क्वायर ही हो जाएगा ना। अब देखिए आर जो है, आर इज इक्वल टू क्या था ना, root over of F one square plus F two square plus two F one into F two cos theta था, ऐसा था। तो अगर यहाँ से ये जो फर्स्ट यहाँ से जो रूट ओवर है, ये जो ये जो रूट ओवर है, अगर ये रूट ओवर हम निकाल देंगे तो वो इस साइड आके आर का स्क्वायर बन जाएगा। ये तो हमें पता ही है, बहुत ईजी है। तो वही करते हैं। तो R square is equal to F one square plus F two square plus two F one F two cos theta हो गया। तो अभी हमें वैल्यू पुट करना पड़ेगा। तो वैल्यू कैसे पुट करेंगे, चलिए। तो आर स्क्वायर, आर का तो वैल्यू हमें पता ही है, आर कितना है फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड का square is equal to F one नहीं पता, छोड़िए, एफ टू भी नहीं पता, इसे भी जाने दीजिए, plus two F one into F two cos theta, theta हमें पता है फिफ्टी, तो ये हो गया कितना ना कॉस फिफ्टी। तो एंड में हमारा कितना मिलेगा ना, एफ वन का स्क्वायर प्लस एफ टू का स्क्वायर प्लस कॉस फिफ्टी का वैल्यू होता है वन पॉइंट टू एट। मैंने पहले कर चुका हूँ ना तो मुझे याद है, वन पॉइंट टू एट। ये हो गया F one into F two is equal to five hundred का square two five triple zero, sorry चार जीरो। तो हो गया। इसको हम लेंगे क्या ना इक्वेशन वन, इसको ये जो अभी हमारा निकला ना ये, हाँ तो इसको हम लेंगे, इसको हम लेंगे इक्वेशन वन, यहाँ पे जो भी निकला, ओके।
हाँ एफ वन का square plus F two square plus one point, ये पॉइंट है यहाँ पे, ये ये पॉइंट है one point two eight, F one F two is equal to two five four zero. तो मिल गया हमें इक्वेशन वन, इसको याद रखना है, इक्वेशन वन मिल गया। तो अभी हम क्या करेंगे इसके बाद, क्या क्या मतलब क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एंगल दिया है ना, तो एंगल से ही कुछ करना पड़ेगा। तो एंगल हमारा फॉर्मूला क्या था, एक था हमारा टैन अल्फा का फॉर्मूला था क्या ना, F two sine theta divided by F one plus और minus F two cos theta, और एक था tan beta is equal to F one sine theta divided by F two plus और minus F one cos theta. यही दोनों में से ही किसी एक को तो चूज करेंगे। तो मान लीजिए हम टैन बीटा को ले लेते हैं, मान लीजिए उसमें क्या है, तो टैन बीटा को ले लेते हैं, वेट वो फॉर्मूला उससे तो चला बना देते हैं, यहाँ पे ड्राइंग बना देते हैं। हाँ तो ये हो गया हमारा एफ, ये क्या था एफ वन या एफ टू, एफ टू, हाँ ये हो गया एफ टू, ये हो गया एफ वन, ये हो गया हमारा रिजल्टेंट। यहाँ पे ये है कितना ना, फर्स्ट वाला है ट्वेंटी डिग्री, ये वाला है थर्टी डिग्री। तो अभी अगर हम फॉर्मूला पुट करेंगे कौन सा ना, टैन बीटा वाला फॉर्मूला पुट करेंगे, तो टैन बीटा, यहाँ पे बीटा का वैल्यू कितना है थर्टी डिग्री, तो tan beta tan thirty is equal to कितना होगा ना F one sine theta, F one का वैल्यू तो नहीं पता, F one sine theta, theta कितना है ना fifty degree divided by F two, F two का वैल्यू भी नहीं पता, plus F one cos theta, F one cos का वैल्यू कितना है ना फिफ्टी डिग्री, ये जो दो डिग्री है, हाँ हो गया। तो अभी इसको निकालना पड़ेगा, तो कैसे निकालेंगे, ये थोड़ा बड़ा हो गया है और चलेगा छोड़िए। हम्म, तो इसको वैल्यू कितना होगा zero point seven six F one divided by F two plus zero point six four F one, मतलब ये यहाँ पे जो साइन फिफ्टी का और कॉस फिफ्टी का वैल्यू पुट करने से हमारा रिजल्ट निकला इतना। तो अभी हाँ टैन थर्टी, टैन थर्टी का वैल्यू भी पता है वन बाई रूट थ्री। हम्म, तो अभी इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमें एक और इक्वेशन मिलेगा। इसको सॉल्व करेंगे पर थोड़ा बड़ा हो गया तो इसको ऊपर वाला मिटा देते हैं, ओके जगह नहीं है। हाँ तो अभी क्या करेंगे, अभी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, मतलब ये, ये जो नीचे जो है यहाँ पे, हाँ ये जो वैल्यू नीचे है ये क्या होगा ना, ये ऊपर जाके यहाँ पे एक के साथ मल्टीप्लिकेशन होगा, और ये जो वैल्यू रूट थ्री जो नीचे है ये ऊपर जाके इसके साथ मल्टीप्लिकेशन होगा। तो कि, क्या निकलेगा ना, हमारा वैल्यू आएगा कितना ना, लास्ट में हमारा वैल्यू आ जाएगा, ये मल्टीप्लिकेशन होगा तो एफ टू ऊपर जाएगा तो होगा ना F two plus zero point six four F one is equal to root three into root three into zero point seven six F one ना, तो root three into root three into zero point seven six F one ये हो गया हमारा वैल्यू आ गया। तो इसको भी मिटा देते हैं। हम्म, तो इसको मिटाने के बाद हमारा वैल्यू लास्ट में एंड में क्या निकलेगा ना, zero point six eight F one is equal to F two निकलेगा। मतलब आपको कैलकुलेशन करना है, बहुत ईजी है कैलकुलेशन। तो zero point six eight F one is equal to F two निकलेगा। ये हो गया हमारा इक्वेशन टू। इक्वेशन वन क्या था, ये वैल्यू था इक्वेशन वन, तो इक्वेशन टू मिला हमें, एफ टू का वैल्यू मिला zero is equal to zero point six two F one. तो अभी हमें क्या करना पड़ेगा ना, वो जो इक्वेशन टू मिला है उसे इक्वेशन वन में पुट करेंगे। मतलब ये जो एफ टू का वैल्यू मिला है ना zero point six two F one, उसे हम यहाँ पे इस वैल्यू में पुट करेंगे। तो इस वैल्यू में पुट करने से हमारा कितना निकलेगा, चलिए लास्ट में देखते हैं। तो पुट वैल्यू को पुट करेंगे तो हमारा निकलेगा क्या ना, एफ वन का स्क्वायर, एफ वन का square plus zero point six eight F one का square plus two F one into zero point six eight F two into zero point six four. तो लास्ट में वैल्यू निकले, ये हो गया twenty five into ten to the power four. तो इसको हमें सॉल्व करना पड़ेगा, कैलकुलेशन मतलब सॉल्व करेंगे तो लास्ट में मतलब थोड़ा लेंदी होगा मतलब सॉल्व करना, तो इसलिए मैं लास्ट का वैल्यू मतलब आंसर डायरेक्ट ही लिख लेता हूँ कितना होगा ना, एफ टू वो है बस वैल्यू ही पुट करना है। तो आंसर हमारा लास्ट में आएगा two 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 point six zero nine newton, sorry newton, two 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 point six zero newton end में हमारा वैल्यू आ जाएगा। तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम भी नहीं है, इजी प्रॉब्लम है। तो अगर मेरा भी कहीं भी भूल हो सकता है तो वो सिर्फ कैलकुलेशन में भूल हो सकता है, क्योंकि मेथड बहुत मतलब पूरा सही है। तो ये देखिए ये हो गया मेरा आंसर, मतलब जो मैंने बनाया था अपने फर्स्ट ईयर में, हमारे टीचर ने जो प्रॉब्लम यही प्रॉब्लम दिए थे तो उसी को मैंने बनाया था। ये हो गया, ये है वो प्रॉब्लम, सेम प्रॉब्लम बस वही बताया है। आप यहाँ से इसे स्क्रीनशॉट मार के भी ले सकते हैं, घर पे भी मतलब बाद में बना सकते हैं, कर सकते हैं, बहुत ईजी है। यहाँ पे जो कैलकुलेशन मैंने जो बीच में छोड़ दिया है वो यहाँ पे बना कर दिया है मैंने, आप भी ज़रा अपने आप से भी ट्राई कर सकते हैं। ओके, सो चलिए नेक्स्ट problem की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट problem में क्या दिया है ना, the resultant of two forces is 200 newton. बना देते हैं एक साथ, रिजल्टेंट ऑफ टू forces ना, एक ये फोर्स हो गया और एक ऊपर फोर्स हो गया। रिजल्टेंट ऑफ टू forces ये हो गया। रिजल्टेंट कितना दिया है ना, 200 newton and the two forces are inclined at 20 degree and 40 degree. ये हो गया टू forces, ये 20 डिग्री में है और ये 40 डिग्री में है। With the resultant and one on each other, calculate the magnitude of these two forces. वही सेम ही problem है यार भाई, F1 F2 same problem है, थोड़ा वैल्यू चेंज करके दे दिया है बस। चलिए आपको तो आता होगा फिर भी बता देता हूँ। अल्फा दे दिया है 20, बीटा दे दिया है 40, तो थीटा मिल गया हमें 60। तो रिजल्टेंट दिया है कितना ना 200 का। तो अभी हमें क्या करना पड़ेगा ना, टैन का वैल्यू ले लेते हैं, मतलब टैन ट्वेंटी, टैन ट्वेंटी पिछले वाले वीडियो में हम, सॉरी पिछले वाले में यहाँ पे, यहाँ पे हमने कि, किसका लिया था, मतलब टैन का, टैन बीटा लिए थे, तो इस बार ले लेते हैं टैन अल्फा ले लेते हैं, मतलब टैन अल्फा लो टैन बीटा लो जो भी लो चलेगा, बस अपनी मर्जी, जो लेना है ले लो, मेरा मर्जी, मैं लूँगा टैन अल्फा, आप टैन बीटा में भी ले सकते हैं। तो टैन अल्फा का वैल्यू आ जाएगा कितना, टैन अल्फा हमारा फॉर्मूला क्या था, F two sine theta, F two sine theta divided by F one plus F two cos theta. ये हो गया फॉर्मूला। तो यहाँ पे बस पुट करना है, तो पुट करने से क्या होगा, टैन अल्फा का वैल्यू दिया है twenty is equal to F two, F two हमारा कितना है, क्यू साइन सिक्सटी लेते हैं तो डिवाइडेड बाई, हाँ तो क्या हो जाएगा ना एफ टू साइन थीटा, तो F two, F two sine theta के जगह में हम क्या लेंगे ना सिक्सटी डिग्री, तो डिवाइडेड बाई यह हो गया F one plus F two cos sixty degree. तो इसको ज़रा मिटा देते हैं। मिटाने के बाद हमारा कितना मिल, मिल जाएगा ना, टैन ट्वेंटी हो गया कितना ना zero point three six is equal to zero point eight six, zero point eight sorry P नहीं, जीरो पॉइंट एट सिक्स ये हो गया कितना ना F one divided by P plus zero point five F two. इसको भी मिटा देते हैं। फिर एंड में मैं एंड कैलकुलेशन डायरेक्ट ही लिख लेता हूँ, आप इसे कर सकते हैं, मतलब करके देख सकते हैं, पर मैं एंड कैलकुलेशन डायरेक्ट लिख लेता हूँ क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो एंड में हमारा कितना निकलेगा ना, एफ जो होगा वो होगा सॉरी एफ बोलता हूँ, सॉरी ये क्या होना ना एफ वन, एफ वन जो होगा वो एफ वन ना, एफ वन हमारा निकलेगा कितना ना, F one is equal to one point eight eight F two. ये हो गया हमारा इक्वेशन वन, ये होगा equation one, F one is equal to one point eight eight F two निकलेगा। तो नेक्स्ट में चलते हैं। तो नेक्स्ट में हमें वो फार्मूला आर का फार्मूला पता है, R square sorry R is equal to root over of F one square plus F two square plus two F one into F two cos theta का होल रूट ओवर। तो रूट ओवर निकल जाएगा तो इस साइड आके स्क्वायर हो जाएगा, जो पिछले प्रॉब्लम में हमने किया था, तो उसी को यहाँ पे फिर से करना पड़ेगा। तो R square is equal to F one square plus F two square plus two F one F two cos theta. तो हो गया, यहाँ पे जो पुट करेंगे तो आर हमरा हमने पता है ना टू हंड्रेड दिया है, तो ओके, तो आर दिया है टू हंड्रेड, तो टू हंड्रेड का स्क्वायर कितना होगा, फोर्टी थाउजेंड हो गया। तो is equal to F one, F one का स्क्वायर, एफ टू का square plus two F one F two, ये हो गया कितना ना कॉस थीटा। तो बस वैल्यू पुट करना है, कुछ नहीं है, बस वैल्यू पुट करना है, एंड में आंसर ही मिल जाएगा। <coughs> मैं यहाँ आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ कि आप लोग ये करिए, क्योंकि वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो चुका है और मुझे पता है आपके पास इतना पेशेंस भी नहीं है। तो मैं बस एंड में आपको ये आंसर दिखा देता हूँ, आंसर दिखा देता हूँ। ये है, हो गया आंसर, ये है। आपको अगर चाहिए तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। आ, बस एक बात बता देता हूँ, यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है, क्योंकि ये यहाँ पे, यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड लिख दिया हूँ, ये होगा फोर्टी थाउजेंड। तो ये जो फोर्टी थाउजेंड, यहाँ पे जो ट्वेंटी थाउजेंड है, यहाँ पे forty thousand divided by six point four one होगा, तो उसके हिसाब से आंसर मिलेगा, तो देख के करिएगा। ओके, तो चलिए एंड करते हैं वीडियो को, बहुत ही लंबा हो चुका है पहले ही। तो नेक्स्ट वीडियो में कुछ और प्रॉब्लम करेंगे। So thank you for watching and good bye.